प्रिशास की उच्छेतर मातमिक विटियाले बडोदा में मेत्री मैच प्रिशासन और पत्रकार संग की बीश खिला गया जिसमा अधिकारी करमचारी प्रिशासन की कफ्तान भरत नायक जी तहसिलदार ने डॉस जीद कर पहले बलेबाजी करने करने लिया रोमान्चक मुकाबली में सचिन तिगगा ने तीन चकी लगा कर मैच को रोमान्चक बनाया और पहले बलेबाजी करती हुए प्रथमपारी मिंदर धर्थ सूला ओवर की मैच में 15 ओवर में 10 विकेट खोकर 89 रन बनाये बीश में अलपहार हो चायनाश्ता के ब्रेक के बाद दूसरी बार पत्रकार एकादश की ओर से जीतू गौतम ने सरवाधिक 18 रन बनाये पत्रकार एकादश की टीम ने 11 वे ओवर में ओल आउट हो करकेवल 33 रन बना सके और 26 रन की करारी शुकस्त जीलनी पड़ी विजिता टीम और प्रिशासन एकादश के कफटान भरत नायक सर्थहसिलार और पत्रकार एकादश टीम के कफटान रिदेश तोमर सर्व पूर्व अध्यक्ष नगर परिशत बड़ुदा रहे मैच में एमपायर राजेंद सोनी मयंक राजु सुमन और शवन सुमन पीटी आई रहे विजिता टीम के कफटान मैन आफ दी मैच और दोनों ही टीम के समस्त खिलाडियों को पारितोशिक शील्ट देकर पुरुस्क्रत किया गय बडोदा और 32 शेत्र के शेत्वासी काफि संख्या में इस दुरान मौचुत रहे मैच के वियवस्ता पारचार शी सुरेश जी कुपता और समस इस्टाफ साथी और मध्यप्रदेश राज कर्मिचारी संग तहसिल अथियक्ष दिनिश गौतप और कर्मिचारी साथियों के स पत्रकार संगने समाली मैच सोहाल पूर रहा शेवपूर से विरोचीफ जीदू गौतम के रिपूर्ट कि अब बड़ा धन्यवाद तेसिदार साथ का कि आज वांसर्ट उनने सोचा में पहले हम देखते हैं कि शोपूर में हर महीने इस तरह का इत्मेच हो जाता है पहली बार बड़ादाम है सिक प्रसासने कदिगारी ने इस मेच को करा ने के लिए सोचा उसके लिए मैं सब सब अब अब बड़ा करते हैं अब उम्मी करते हैं सबसे कि यह जो चलसला चाल हुआ हर महीने दो महीने में यह उतरा और जिस तरह का मैस देख रहे हैं लोग आये थे उन्होंने इमेच देखा बहुत पहराववान चक रहा और साथ में ही पूरे स्कूल के प्रसासन रजार सु अब बहुत अच्छा कर दीगा और मैच भी शांदार आप लोगों ने बॉलिंग बहुत ची की और बहुत ही शांदार मेच रहे हैं लेकिन पूरे टाइम रोमांच मैचो बना रहा है यह बहुत ही अच्छी बात है और मैं उम्मीद करता हूँ कि आगे वेवर ऐसे ही मैच के रहेंगे आप सब्सक्राइब